नमस्कार किसान दोस्तों, मेरा नाम सिद्धार्थ है। आज मैं आपके सामने लाया हूँ आलू जैसी फसलों में अपना उत्पादन बढ़ाने का एकदम आसान तरीका। अगर आपको आलू लगाए हुए 10 से 40 दिन हुए हैं, मतलब आपका आलू पहले महीने में चल रहा है, तो एक बहुत ही आसान तरीके से आप आलू का उत्पादन लगभग 5 से 10 प्रतिशत से बढ़ा सकते हैं। 5 से 10 प्रतिशत का मतलब है सीधा सीधा छह हजार रुपए का मुनाफा। तो आइए जानते हैं कि ये क्या तरीका है जिससे आप अपने आलू की उपज यानी उत्पादन बढ़ा सकते हैं। यदि आपको आलू लगाए हुए लगभग एक महीने से कम हुआ है, पिछले एक महीने में आपने आलू लगाया हुआ है, तो आपको सिर्फ दो चीजों की ड्रेंचिंग करनी है। ड्रेंचिंग मतलब पानी के साथ इन दोनों प्रोडक्ट को मिक्स करके बहाना है। अपनी मिट्टी में सबसे जरूरी पदार्थ होते हैं तीन, वो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। ये तीनों पोषण तत्व अपन अपने फसल तक पहुंचाने के लिए बहुत सारे केमिकल फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करते हैं। बट यदि अपनी मिट्टी मजबूत नहीं है तो ये तीन पोषण तत्व अपनी फसल तक नहीं पहुंचेंगे। इन पोषण तत्वों को फसल तक पहुंचाने के लिए हमें जरूरी है बैक्टीरिया। तो जानते हैं ये कौन सा बैक्टीरिया है जो अपने मिट्टी के अंदर के पोषण तत्व को अपनी फसल तक पहुंचाता है। इस बैक्टीरिया का नाम है एन पी के बैक्टीरिया। एन मतलब नाइट्रोजन, पी मतलब स्फुरद मतलब फास्फोरस और के मतलब पलाश यानी कि पोटाश। नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम को अपनी फसल तक पहुंचाने के लिए बैक्टीरिया है जिसका नाम है एन पी के बैक्टीरिया। एक एकड़ के लिए आपको सिर्फ 500 ग्राम एन पी के बैक्टीरिया लेना है और पानी के साथ अपनी मिट्टी में बहा देना है। ये बहुत ही ताकतवर बैक्टीरिया है। ये बैक्टीरिया अगर आपने अपने पानी में आलू की फसल के लिए बहा दिया तो अपने आलू का जो उत्पादन है वो 10 प्रतिशत से बढ़ सकता है। इस बैक्टीरिया का एक और फायदा होता है, वो ये है कि यदि आपने ये बैक्टीरिया अपनी फसल में डाला है तो आपको अपने खेत में केमिकल फर्टिलाइजर डालने की ज़रूरत कम पड़ती है। पहले यदि आप दस हज़ार रुपये के केमिकल फर्टिलाइजर यानी खाद अपनी मिट्टी में डाल रहे थे तो अब आपको दस हज़ार नहीं, सिर्फ आठ हज़ार के ही फर्टिलाइजर डालने की ज़रूरत है। तो यहाँ आपका दो हज़ार का खर्चा और बच जाता है। इसके साथ साथ आप अपने पानी में एनपीके बैक्टीरिया के साथ ह्यूमिक एसिड को भी मिला सकते हैं। ह्यूमिक एसिड बहुत ही आसान है, आप सब जानते हैं, हर दुकान पे मिलता है। ह्यूमिक एसिड एक एकड़ में सिर्फ 200 ग्राम की ज़रूरत है। आप एनपीके बैक्टीरिया 500 ग्राम डालिए और ह्यूमिक एसिड 200 ग्राम डालिए और उसको एक एकड़ के पानी में बहा दीजिए। ये प्रोडक्ट आप bharatagri से खरीद सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है।
एन पी के बैक्टीरिया और ह्यूमिक ऐसिड आईएफसी कंपनी के बहुत ही ताकतवर और बहुत हाई क्वालिटी हैं, वो आपको bharatagri पे मिलेंगे। ये दोनों प्रोडक्ट खरीदने का आपका खर्चा सिर्फ छः सौ रुपये होगा। वो आप अपने मिट्टी में बहा देंगे और आलू का उत्पादन जब 10 प्रतिशत से बढ़ जाएगा तो आपको छः हज़ार रुपये का फायदा होगा। तो किसान दोस्तों, छः सौ रुपये के एक ड्रेंचिंग से आपका उत्पादन और आपका मुनाफा छः हज़ार रुपये से बढ़ सकता है। धन्यवाद।